Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप लोग सब सही हैं और मैं भी ठीक हूँ। एंड I also hope कि आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने K T M three ninety adventure के बारे में आ, मतलब उसकी टी एफ टी स्क्रीन के बारे में मैंने उसको डिस्क्राइब किया था। I hope you like that video and I guess मुझे एक्चुअली काफ़ी अच्छे व्यूज़ भी आए हैं आ, उस वीडियो पे। सो एनीवेज, इस वीडियो का टॉपिक बहुत सिंपल है। मेरे पास एक ridingjacket है जिसका मैं फीडबैक आप लोगों को देना चाहता हूँ। मेरी ridingjacket का नाम है Solace Furious version three touring jacket. So uh, इस वीडियो को मैं, मैं कुछ पार्ट्स uh, में डिवाइड करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं जनरल डिस्क्रिप्शन दूंगा प्रोडक्ट का कि वो कैसा दिखता है एंड uh, मतलब कैसा है, उसके साथ क्या क्या चीज़ें आई हैं। सेकेंड पार्ट में मैं डिस्कस करूंगा उसका स्टोरेज कैपेसिटी। थर्ड पार्ट में वेंटिलेशन के बारे में बात करूंगा और फोर्थ पार्ट में उसके सेफ्टी एंड प्रोटेक्शन के बारे में बात करने वाला हूँ। सो ये मैंने चार पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है और लास्ट में मैं इसके प्राइस के बारे में डिस्कस करूंगा और जो इसमें मुझे मतलब मुझे लगा कि थोड़ी सी इसमें कमियां हैं जैकेट में, मैं उसके बारे में बात करने वाला हूँ। सो बने रहिए इस वीडियो के साथ। बहुत ही सिंपल और बहुत ही you know informative video होने वाला है। ये जैकेट मैंने ली थी अगस्त 2021 में। इसको मुझे यूज़ करते करते मोर देन वन ईयर हो गया है एंड सो I think काफ़ी टाइम हो गया है। सो you know uh, अभी एक ऐसा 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 टाइम है ये वीडियो बनाने का कि आपको मैं एक जेन्युइन फीडबैक दे सकता हूँ इस जैकेट के बारे में, अगर आप इस जैकेट को खरीदने का सोच रहे हो। इस जैकेट से पहले मेरे पास दो राइडिंग जैकेट्स थी। सबसे पहली जो राइडिंग ridingjacket मैंने ली थी वो ली थी डी एस जी नीरो। ये ली थी मैंने 2011 में। उस टाइम पे वो जैकेट पड़ती थी अराउंड सिक्स थाउजेंड और सिक्स सेवन थाउजेंड रुपीज़ की। फिर उसके बाद मैंने दूसरी जैकेट ली मोजो। मोजो की खुद की ब्रांडेड एक जैकेट आती थी। उसके बाद फाइनली मैंने ये वाली जैकेट ली। सो, अब शुरू करते हैं वीडियो। सो, सबसे पहला point, general description of the jacket, कि जैकेट कैसी दिखती है और इसके साथ क्या क्या चीज़ें आती हैं। तो this is how the jacket looks. ये कुछ ऐसी दिखती है, ये ब्लैक कलर की है। इसमें I think एक और ऑप्शन आ रहा था, I think uh, जितना मुझे याद है इसमें एक लाइट uh, कलर का भी ऑप्शन है, लाइट ग्रे कलर का भी ऑप्शन है। सो बट मुझे ब्लैक ज़्यादा बेटर लगी। ये ऐसी लगती है जैकेट अभी ऑलमोस्ट uh, डेढ़ साल के यूसेज में। और एक बार मैं इसको टर्न कर देता हूँ। पीछे से कुछ ऐसी दिखती है जैकेट। ये है ऐसी जैकेट। सो अब मैं बात कर लेता हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं साथ में इसके। सबसे पहली चीज़ जो आती है इसके साथ आती है ये लंबर सपोर्ट। सो बेसिकली क्या होता है कि सो बहुत लोगों को बैक में पेन होता है तो उसको मतलब उसको सपोर्ट देने के लिए बेसिकली it's a belt जो आप अपने बैक के अराउंड बांध सकते हो। इससे क्या होता है कि काफ़ी रिलीफ मिल जाता है उससे एंड काफ़ी सपोर्ट अच्छा मिल जाता है। So that you know long run में जैसे आप काफ़ी लंबी राइड के लिए जा रहे हो तो उसमें आपको बैक पेन इतनी जल्दी नहीं होता है, बैक पे इतना स्ट्रेस नहीं आता इतनी जल्दी। लंबर सपोर्ट के लिए बेल्ट दी गई है साथ में।
मैंने कभी यूज़ नहीं करी, मेरे को कभी ज़रूरत नहीं पड़ी, बट हो सकता है कि फ्यूचर में ज़रूरत पड़े। तो मैंने इसको अभी ऐसी ही बस आ, मतलब बचा के रखा हुआ है, मैंने यूज़ नहीं किया इसको। But this is one of the things which you get along with the jacket. दूसरी चीज़ जो जैकेट के साथ आती है वो है इसका inner warm liner. So actual में मैंने मैंने जितनी भी जैकेट्स यूज़ करी हैं उसके जो वार्म लाइनर्स हैं ना कभी भी इफेक्टिव नहीं रहे हैं, बट एक्चुअल में सोलेस का जो वार्म लाइनर है काफ़ी इफेक्टिव है। इवन you know जब मैं जैकेट नहीं पहनता तो नॉर्मली मैं इसको ही पहन के घूम लेता हूँ आराम से, काफ़ी कोल्ड कंडीशन में भी। तो मेरे को इतना मेरे को अच्छा लगा ये प्रोडक्ट। एंड इसका एक जिपर है, यहाँ पर एक ऐसी पॉकेट है and this is how it looks. So ये इसके साथ आता है, काफ़ी वार्म है। बट इसमें ये एक है, ये चीज़ है कि आप इस जैकेट को इससे अटैच नहीं कर सकते। नॉर्मली क्या होता है ना कि ridingjacket में जो लाइनर्स आते हैं अंदर के ना, तो उसमें आप उसको अटैच कर सकते हो जैकेट के साथ। इसमें जैकेट के अंदर जो आपकी एक्चुअल जैकेट है उसमें एक जिपर आता है जिससे आप इसको अटैच कर सकते हो, बट इसमें ऐसा नहीं है। सो टोटली ये नो अलग अलग पार्ट्स हैं, आप इसको अलग से भी पहन सकते हो, साथ में इसके साथ भी पहन सकते हो। जो तीसरी चीज़ जो इस जैकेट के साथ आती है वो है, दिखाता हूँ मैं आपको, वो है इसका रेन रेन लाइनर। तो जो आप वो जैकेट के ऊपर पहनते हो वो इस वो बेसिकली इस पीछे वाले पॉकेट में होता है। सो अगर जब आप यूज़ ना करो तो आप इस इसको इस वाली पॉकेट में डाल सकते हो। ये कुछ ऐसे दिखता है। सो, मैंने अभी जब ज़ंस्कार राइड पर गया था तो मैंने ये लाइनर यूज़ किया था, क्योंकि हमें मतलब आई थिंक अराउंड पदुम के बाद पूर्णे जाते टाइम बारिश मिली थी हल्की हल्की, तो मैंने इस जैकेट को पहना था। बट ओवरऑल मुझे देख मुझे लगा, ये लगा कि ना ये जैकेट इतनी भी इफेक्टिव नहीं है, पानी कहीं ना कहीं से घुस जाता है। एंड स्पेशली ना इस इस somewhere somewhere from the middle यहाँ से कहीं से घुसता है पानी। एंड मतलब इतना नहीं घुसा, but then still you know I मतलब अगर कंपनी ये कह रही कि इसके अंदर पानी नहीं जाएगा तो जाना नहीं चाहिए आइडली। तो ये मेरा इस, इस जैकेट के बारे में फीडबैक है। uh, मैं ये सजेस्ट करूँगा कि रेन लाइनर के मामले में और भी बेटर ऑप्शन आते हैं, स्पेशली डीकैथलॉन से, इससे भी बड़े रेन लाइनर्स आते हैं एंड एक्चुअल में वो अच्छा काम करते हैं। तो I will suggest कि आप वो भी ले, ले सकते हो अगर आपको ये पसंद नहीं आता है तो। सेकेंड पॉइंट अब मैं जैकेट के बारे में बात करने वाला हूँ वो है इसका स्टोरेज, यानी कि पॉकेट्स। सिंस ये जैकेट टूरिंग के लिए बनाई गई है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि काफ़ी पॉकेट्स होंगी इसमें स्टोरेज के लिए, एंड बड़ी बड़ी पॉकेट्स। नॉर्मली आपके जो सिटी राइडिंग जैकेट्स हैं, लाइक मैश जैकेट जो होती हैं या फिर जो नॉर्मल बेसिक बेसिक जैकेट्स होती हैं, तो उसमें बस दो एक दो ही पॉकेट्स होती हैं। बट touring jacket में मोस्टली they ensure कि ज़्यादा पॉकेट्स हों सो that traveller को भी स्टोरेज में आसानी रहे। सो, सबसे पहली जो पॉकेट आपको विजिबल होगी वो होगी आगे की दो पॉकेट्स। तो ये यहाँ पर एक, एक ये वाली पॉकेट है जिसमें यहाँ पर एक वेलक्रो है। सो, इसमें काफ़ी अच्छा स्टोरेज है इसमें। एंड uh, जब मैं भी जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ ना तो मैं इसमें अपना मोबाइल फ़ोन रख देता हूँ या कभी वॉलेट रख देता हूँ। ये है सेकंड पॉकेट। तो इस सेकंड पॉकेट में भी काफ़ी अच्छा स्टोरेज है। वैसे तो मुझे डीलर ने बोला था कि ना कि ये दोनों पॉकेट्स वाटर प्रूफ हैं, बट स्टिल अगर बारिश होती है तो मैं ऊपर से रेन लाइनर तो डालता ही हूँ, so that just in case अगर मोबाइल वोबाइल हो तो भीगेगा नहीं एटलीस्ट। <laughs> उसके बाद इसमें एक और पॉकेट है जो है इसके अंदर इस side. So so it's kind of a slit pocket, छोटी सी पॉकेट है। इसमें जैसे आपकी चाबियाँ होंगी, की चेन्स हो गई, डुप्लीकेट चाबियाँ हो गई, कुछ भी छोटा मोटा आइटम जो आपको ईजीली एक्सेस करना है वो आप इस वाले पॉकेट में रख सकते हो। तो एक इसके अंदर एक ये पॉकेट है। उसके बाद जो फोर्थ पॉकेट है वो है इसके पीछे, जो मैंने आपको पहले ही दिखा दी थी, वो है ये। तो जस्ट इन केस अगर आप किसी ऐसी दिन निकले जिस दिन बारिश बिल्कुल भी नहीं हो रही है और आपका रेन, रेन लाइनर नहीं है और आपको कुछ इसमें पीछे स्टोर करना है, तो you can easily put some something here. But I will suggest कि ना इसमें कुछ कुछ भी ऐसा मत रखना जो बहुत हार्ड हो, because क्योंकि अगर आप बैठते हो बाइक पे तो आपको ये चुभेगा। तो कुछ ऐसे कपड़ा वपड़ा हो गया, आपका माइक्रोफाइबर क्लॉथ हो गया, या मतलब छोटा मोटा आइटम जो हैंकरचीफ हो गया, कुछ भी हो गया जो आप इसमें स्टोर कर सकते हो, आप स्टोर कर, कर लेना। एंड मोस्ट प्रॉब्ली तो मैंने तो मैं तो इसमें तो अपना ये जो रेन लाइनर है वो ही ले जाता हूँ इसमें। तो ये हो गई इसकी पॉकेट्स। स्टोरेज के बाद जो तीसरा पॉइंट है जो मैं मुझे आपको बताना है वो है इसके, इसका वेंटिलेशन सिस्टम। सच बताऊं तो इसका वेंटिलेशन सिस्टम बहुत अच्छा है compare to my previous jackets. Material तो इसका कॉर्ड्यूरा है, बट then इसमें इसमें इस, इसमें इतने वेंट्स दे रखे हैं ना कि मतलब literally it can be also use as a mesh jacket. तो इसमें आप देखोगे ना, यहाँ पर एक तो यहाँ पर एक जिपर है, मतलब दोनों साइड ही है। एक तो यहाँ पर एक जिपर है, एक यहाँ पर एक जिपर है। अगर अभी तो सिंस ये बंद है तो आप इसको टोटली खोल सकते हो। तो जैसे कि अभी जिपर मैंने पूरा नीचे तक खोल दिया है, और ये जिपर एक साइड जो आपकी, जैसे मान लो ये राइट साइड है, तो ये राइट साइड में आपके दोनों साइड जिपर्स हैं। तो ये आपको दिख रहा है अंदर ये मैश, this is complete mesh, ये पूरा मैश है। इसमें अच्छी से हवा जाती है। अगर आपको पूरी तरह खोलना है तो अंदर एक इसके अंदर ना एक्चुअली ये this is attach to a velcro. तो अगर आप इसको वेलक्रो को खोलोगे, एक मिनट, तो वेलक्रो को खोल दिया आपने यहाँ से, और पूरा इसको आप रोल कर सकते हो लाइक this, मतलब रोल करके आप इसको आप इसको यहाँ पर ऐसे स्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी पूरी almost like you know mesh jacket हो गई है। तो एक तो इस साइड भी आप इसको मैश कर सकते हो, सेम थिंग आप इस साइड भी कर सकते हो। यहाँ पर भी देखोगे यहाँ पर जिपर है दोनों साइड, यहाँ पे खुला हुआ है एक साइड से और यहाँ पर भी तो एक साइड है, तो इसको खोल सकते हो, इसके पूरे कपड़े को आप रोल कर सकते हो नीचे तक एंड ये आपका मैच बन जाता है। और भी जगह इस पर वेंट्स हैं, आपके एल्बोज पे हो गए यहाँ पर वेंट्स, तो यहाँ पर भी इसके जिपर्स हैं और ये वेंट्स हैं। और आप इसको खोल, अभी तो खुला हुआ है तो आप इसको, ये एक्चुअली ना वो एक्चुअली ये बोथ साइड्स के जिपर्स हैं, तो जैसे मान लो कि आपने यहाँ से बंद कर दिया, आप इसको यहाँ से भी खोल सकते हो, ऊपर से भी खोल सकते हो, ऐसे भी खोल सकते हो। तो दोनों साइड टू वे जिपर है, ठीक है। सो यहाँ पर हो गया वेंटिलेशन। फिर आपके इस वाले एल्बो, इस वाली साइड भी हाथ में एल्बो में आपका वेंटिलेशन है। सो फ्रंट से प्रॉपर वेंटिलेशन है। गर्मियों के टाइम पे आप इसको पहन सकते हो एंड आप इसको आराम से, मतलब आपको अच्छी हवा लगेगी। But it's just that mesh jacket में मुझे ये लगता है कि ना कि अगर आपने जैसे ही खोला और डस्ट आजकल तो बहुत वैसे ही है डस्ट ट्रैवल करते टाइम, तो maintenance will increase, you have to you know wash the jacket properly. एक और जगह है इसकी वेंटिलेशन, वो है इसके पीछे। सो, जैसे मैंने आपको बताया ना कि आगे की साइड भी आप जिपर खोल के आप उसको रोल कर सकते हो, इधर भी पीछे की साइड भी यहाँ पर दोनों साइड जिपर्स हैं। ये ऑलरेडी खुला हुआ है, देखो यहाँ पर खुला हुआ है, ऐसे यहाँ इस साइड से खुला हुआ है। अगर आपको बंद करना है तो वापस बंद कर सकते हो ऊपर करके, ठीक है। एंड यहाँ पर भी वेलक्रो है ऊपर, जिसको आप खोल के, एक मिनट, तो यहाँ पर ये वेलक्रो खुल गया, यहाँ पर अटैच था, इसको आप रोल कर सकते हो एंड रोल करके पूरा ये पूरा मैश हो गया। सोचो आपका यहाँ से भी मैश हो गया, आगे से भी मैश हो गया, तो पूरा प्रॉपर आप वेंटिलेटेड रहोगे गर्मियों के टाइम पे। सो वेंटिलेशन की कोई दिक्कत नहीं है। और आपको बंद करना है वापस, आप इसको ऊपर करो, ऐसे अंदर घुसाओ इसको and put the velcro back and then pull the zips. ये जिप पुल कर दो ऊपर को एंड ये आपका, और ये आपका यहाँ से, और ये आपका यहाँ से लॉक हो गया। सो ऐसे आप कर सकते हो चाहो तो। एंड सो काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी दी है इस जैकेट में as far as you know ventilation is concern, जो प्रीवियसली मेरी प्रीवियस जैकेट्स में नहीं था इतना। अब मैं इसका इसका फोर्थ पॉइंट बताने वाला हूँ, जो है safety and protection. So protection wise इसमें बेसिकली सैस्टेक लेवल टू वाले आर्मर्स यूज़ करे गए हैं। सो, इसमें बेसिकली आपको सबसे मेजर जो सबसे बड़ा प्रोटेक्टर है वो है आपका बैक प्रोटेक्टर, जो होता है यहाँ पे, ये आपका बैक प्रोटेक्टर है। एंड uh, ये बेसिकली रबर के ही वो बने होते हैं, बट इनकी जो क्वालिटी होती है बहुत अच्छी होती है, काफ़ी मोटे होते हैं। एंड सिमिलरली इसमें आपका बैक प्रोटेक्टर आता है, plus you got chest protectors both the sides, right right left में। एंड uh, यहाँ पर जैसे ये देखा दिखा देख रहे हो, ये चेस्ट प्रोटेक्टर्स हैं, सेम सैस्टेक के ही हैं ये चेस्ट प्रोटेक्टर्स। Then आपको यहाँ पर शोल्डर प्रोटेक्शन भी मिलती है, दोनों साइड शोल्डर प्रोटेक्शन।
तो यहाँ पर देखें, ठीक है। एंड उसके बाद आपको एल्बो में भी प्रोटेक्शन मिलती है यहाँ पे। यहाँ पर एल्बो गार्ड्स हैं आपके both the sides. So sastec level two के प्रोटेक्शन है, which is the one of the standard protection in the market. आपको इससे भी अच्छे मिल सकते हैं, ये भी अच्छा है, ऐसा नहीं कि ये अच्छा नहीं है, but then this is one of the best. और जब भी मैं जैकेट को पहन के निकलता हूँ कहीं पर भी, तो मुझे बहुत कॉन्फिडेंस आता है राइडिंग करने में, because मैं सो ये सो मेरे दिमाग में ये रहता है कि मैं प्रोटेक्टेड हूँ। अगर जस्ट इन केस कुछ मिसहैपनिंग होती है तो I am very well protected, मुझे कुछ नहीं होगा इस जैकेट पे, इस जैकेट को पहन के। So which is very very important for the confidence of the rider. So दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो सेफ्टी के बारे में मैं बात करना चाहता हूँ वो है इसकी ये जो स्ट्रिप्स देख रहे हैं आपको, फ्लोरेसेंट स्ट्रिप्स, तो ये बहुत काम आती हैं, स्पेशली जब आप रात के टाइम बाइक चला रहे होते हो। सो बेसिकली यहाँ से ये अटैच्ड हैं, यहाँ से नीचे से ये अटैच्ड हैं fluorescent strips, and they roll back to the behind of the jacket. ये पीछे तक जाती हैं, तो पीछे भी अच्छी विजिबिलिटी रहती है। यहाँ पर भी फ्लोरेसेंट की स्ट्रिप है, अभी थोड़ी सी निकल गई है because of the washing, but जो मेन है, मेन फ्लोरेसेंट स्ट्रिप्स वो ये है, एंड ये क्वाइट विजिबल रहती है मेरे। इनफैक्ट you know जब मेरे दोस्त के साथ वापस आ रहा था मैं कहीं से घूम के, तो उसने मुझे बोला कि मेरी ये जो जैकेट की स्ट्रिप्स हैं काफ़ी अच्छा रिफ्लेक्ट करती हैं। एंड प्लस ऑब्वियसली मतलब सोलेस ने खुद यहाँ पर, सोलेस ने यहाँ पर भी रिफ्लेक्टिव स्ट्रिप्स दे रखी हैं, यहाँ पर, फिर यहाँ पर आगे यहाँ पर भी ये, एंड प्लस यहाँ पर ये स्कॉच लाइट की रिफ्लेक्टिव स्ट्रिप्स होती हैं, और यहाँ पर पीछे भी फ्यूरियस ये भी। तो काफ़ी सेफ्टी प्रोटेक्शन वाइज काफ़ी अपडेटेड जैकेट है, काफ़ी you know relevant technology use करी गई है इस जैकेट को बनाने में, जो मेरे को काफ़ी पसंद आई पर्सनली। सो ओवरऑल मेरे को ये जैकेट बहुत अच्छी लगी एंड uh, मैं am very very happy with this jacket. Best part about this jacket is इसका वेंटिलेशन। दूसरी चीज़ मेरे को जो अच्छी लगी इसके protection, which is the best in the market, क्योंकि मैं मुझे पर्सनली मैंने इससे पहले कोई इतनी अच्छी जैकेट नहीं ली थी। मेरे पास normal basic city riding jacket थी जिसको मैं लेकर कहीं भी चला रहा था टूरिंग पर। सो, मैंने वैसी वैसी जैकेट यूज़ करी है, तो सोचो कितने डिस्कम्फर्ट के लेवल से मैं कंफर्ट लेवल पर आया हूँ। एंड you know size बहुत डिफरेंट डिफरेंट जैकेट्स के डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। अगर आप खरीदने जा रहे हो तो मेक श्योर कि आप ट्राई करो जैकेट को, ऑनलाइन मत मंगाना, मैं पर्सनली प्रेफर नहीं करता मैं ऑनलाइन मंगाना। आप स्टोर पे जाओ, ट्राई करो, फिट अच्छी आती है। फिट कभी भी लूज़ फिट मत लेना। लूज़ फिट में क्या होता है ना कि वो बहुत ज़्यादा अगर हवा भरती है ना जैकेट में तो वो बहुत हिलती है। That should not be the case. Absolutely body fit jacket होनी चाहिए आपकी, बट हाँ इतना भी टाइट नहीं होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा मतलब आपको सफोकेशन हो जाए। ये कुछ अच्छी बातें हैं जैकेट की। अब मैं बात करने वाला हूँ इसकी थोड़ी बहुत कमियाँ, जो मतलब जैसे कह सकते हैं उसको एरियाज ऑफ इम्प्रूवमेंट जिस पर सोलेस कैन वर्क। सो सबसे पहली चीज़ जो मुझे बहुत वियर्ड लगी इस जैकेट में वो है ये।
ये देख रहे हो कलर, और ये देख रहे हो यहाँ पर कलर, ये पता नहीं, ये जब मैंने खरीदी थी जैकेट तो ये कलर ऐसा नहीं था, ये टोटल ब्लैक था, बट अब ये कलर यहाँ पर फेड होने लगा है। तो यहाँ पर ब्राउन है और यहाँ पर ब्लैक है। सेम थिंग लेफ्ट वाले एल्बो में भी है, यहाँ पर ब्राउन हो गया है, ये ब्लैक है। पता नहीं ये बहुत वियर्ड लगता है। अगर जैसे मैं फ़ोटो भी खिंचवाता हूँ किसी अपने अपनी फ़ोटो खींच खिंचवाता हूँ ना किसी से, तो ये दूर से दिखता है कि ये ब्राउन है हाथ, पता नहीं अजीब लगता है बहुत। सो, एक ये पॉइंट था जो मुझे बहुत वियर्ड लगा। ये I think Solace should work on this, it should not happen कि आपने जैकेट ले, ले लेने के बाद आपके कलर फेड हो रहे हैं। बट सरप्राइजिंगली पूरे बॉडी में कलर फेड नहीं हो रहा, सिर्फ इधर कलर फेड हो रहा है, पता नहीं क्यों, नो आइडिया। सेकंड थिंग मुझे जो अजीब लगी ना जैकेट में, अजीब नहीं मतलब ये सेकंड थिंग ना, ये एक्चुअली मुझे लगा कि ये इस जैकेट का फीचर ना ये यूजलेस है, कि ये जो इसके नेक है ना, इसके नेक का जो बटन है, ये जैकेट ना एक्चुअली ये कभी मेरे से बना ही नहीं, क्योंकि जब मैं पहनता हूँ ना इसको, ये जैकेट का ये बटन इतना हार्ड है कि ये जो ये जो लॉक है ना इसका, ये जाता ही नहीं कभी इसके अंदर, इतना हार्ड है। मैंने ये जैकेट दस हज़ार किलोमीटर तक यूज़ कर ली है, तो मैंने कभी आज तक ये आज तक ये नेक वाला जो बटन है ना, ये नेक वाला लॉक कभी नहीं कर पाया हूँ मैं। और तो मुझे ये बहुत वियर्ड लगता है कि मैं क्यों नहीं कर पाता। एंड जबकि इसमें एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट के लिए उन्होंने चीज़ सिस्टम दे रखा है, बट ये तो मतलब तब भी नहीं ये जैकेट मतलब इन लॉक लगता है मेरे से। तो it's something I don't know which I am not comfortable with. So दूसरा पॉइंट तो ये था। और तीसरा पॉइंट मैं इसको डीमेरिट नहीं बोलूँगा, मैं इसको बोलूँगा बेसिकली मतलब पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। तो मेरे को ना जैकेट ही थोड़ी सी भारी लगती है, बट हाँ एक्चुअली में मैंने रियलाइज़ किया है कि जितनी भी touring jacket होंगी ना आपकी, चाहे आप सोलेस की ले लो, राइनॉक्स की ले लो, रेविट की ले लो, कोई भी touring jacket ले लोगे ना आप, वो भारी होगी ही होगी, क्योंकि उसमें आर्मर होता है काफ़ी, मतलब टेक्सटाइल जो क्लॉथ यूज़ किया होता है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि नीचे तक होती है जैकेट ना ये, तो आपके वेस्ट से भी नीचे तक की होती है जैकेट, तो इसलिए हो सकता है ये भारी हो। तो मेरे को वो लगा एक पॉइंट। और हाँ एक और पॉइंट तो मुझे इसमें लगा ना बहुत, मतलब थोड़ा सा मुझे ख़राब लगा, वो ये था कि जो जब जब भी आप किसी एक्सट्रीम कोल्ड वेदर में जाते हो ना, तो होता क्या है कि ओवरनाइट जहाँ भी आप रुकते हो, तो ये जो आर्मर दिख रहा है ना आपको, ये आर्मर सिंस ये रबर का है ना, तो ये आर्मर बहुत ज़्यादा ना मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, और जब आप मॉर्निंग में इसको पहनते हो ना तो बहुत मुश्किल से पहनी जाती है जैकेट। तो मे भी हो सकता है रबर है तो इसलिए एक्सट्रीम कोल्ड वेदर में रबर थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। कोल्ड वेदर में ये रबर काफ़ी अकड़ जाता है। तो मेरे को थोड़ा सा लगा कि यार ये क्या हो रहा है, पहले कभी मैंने जो ऐसी जैकेट चूज़ नहीं करी तो हो सकता है पता नहीं, मतलब साइंटिफिकली हो सकता है कि रबर एक्सट्रीम कोल्ड वेदर में काफ़ी हार्ड हो भी, एक्चुअल में काफ़ी हार्ड हो जाती है। तो वो एक चीज़ लगी मेरे को ना थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक।
अदरवाइज ओवरऑल जैकेट बहुत अच्छी है। Okay guys, so last and the final thing जो इस जैकेट के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है इसका प्राइस। तो जब मैंने जैकेट ली थी अगस्त 2021 में, ये जैकेट मेरे को पड़ी थी thirteen thousand five hundred including everything. उस टाइम पे मुझे याद है मैंने राइनॉक्स का ब्रांड भी देखा था, बट राइनॉक्स में I think they were charging thirteen to fourteen thousand rupees just for the jacket, और उसके ऊपर मुझे वो रेन लाइनर और जो आपका वार्म लाइनर होता है वो लेना पड़ता पड़ा था। तो वो पूरा पैकेज पंद्रह हज़ार का होता, तो मेरे को लगा थोड़ा एक्सपेंसिव है, तो इट इज़ बेटर कि to save money I just you know I just prefer this brand, क्योंकि मुझे तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये में सब कुछ मिल गया इसमें एक साथ, एंड फिटिंग भी अच्छी थी और मतलब काफ़ी कंफर्टेबल, मतलब जो जहाँ से मैंने ली है जैकेट काफ़ी अच्छा स्टोर एक्सपीरियंस था, तो आई प्रेफर्ड कि मैं यही जैकेट ले लूँ। एंड एंड बड़ी अच्छी अच्छी जैकेट है। इनफैक्ट यू नो मैंने सोलेस का तो मैंने uh, इनके फुल कॉन्ट्रैक्ट ग्लव्स भी यूज़ करे हुए हैं uh, चार साल, काफ़ी अच्छे अच्छा अच्छा रहा था मेरा एक्सपीरियंस उसमें। And so if in case you are planning to buy a jacket and आपका बजट अराउंड चौदह पंद्रह हज़ार है, सो मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन तो सोलेस ही होगा। मुझे नहीं पता बाकी ब्रांड्स यू नो कैसे क्या करते हैं, मुझे I have no idea. So of course if in case you are looking for Solace, so if you find this video relevant, so I think this is the best jacket as far as I am concerned. So viewers, I hope you like this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन को हिट कर देना, एंड अगर आपको लगता है मेरा कंटेंट वैल्यूबल है, इन्फॉर्मेटिव है, please make sure that you subscribe to my channel, and I will see you in the next video. Bye bye.